Welcome back to again my channel. तो आज मैं एक और नए Design के साथ आई हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पे दो कलर की ऊन ली है और साथ में लिया है बारह नंबर का क्रोशिया। तो आप बारह नंबर का क्रोशिया अपनी मीडियम साइज़ की ऊन के लिए ले लीजिए। थोड़ी सी पतली ऊन होगी तो उस पर बारह नंबर का क्रोशिया चलेगा, मीडियम से थोड़ा सा पतला साइज़ होगा तो। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। पहले मैंने एक नॉट लिया है और उसके बाद हम सिक्स नॉट की चेन बना लेंगे। चेन बनाने के बाद जो सिक्स्थ वाला है नॉट उसको फर्स्ट वाले नॉट के साथ हम अटैच करके एक सर्कल बना देंगे इस तरह से, और दोनों को एक कर देंगे। और ये देखिए हमने बना दिया सर्कल। अब हमने यहाँ से बनाना है सिंगल क्रोशिया। बिना क्रोशिए पे धागा लिए हुए हमें सर्कल के अंदर से लेकर आते जाना है धागे को और दो का एक करते जाना है। तो ये पूरे का पूरा राउंड हम सिंगल क्रोशिए से ही कंप्लीट करेंगे। तो पूरा ये सर्कल बनाने के बाद फ्रेंड्स अब लास्ट में लाके इसको हम फर्स्ट वाले के साथ अटैच कर लेंगे। लास्ट वाला जो है इसको फर्स्ट वाले के साथ हमने अटैच कर लिया। तो ये हमारा पूरा सिंगल क्रोकेट का सर्कल बन गया है। अब हमने क्या करना है, नेक्स्ट रो के लिए तीन एक्स्ट्रा चेन ले लेनी है ऊपर। अब हमने डबल क्रोशिया बनाना है पूरे सर्कल में। तो किस तरह से बनाते जाएंगे, एक में हमने दो बार बनाना है और एक में एक बार, ठीक है। एक में दो बार डबल क्रोशिया और एक में एक बार डबल क्रोशिया। ये देखिए इसमें मैं दो बार डबल क्रोशिया बना रही हूँ, इसके आगे वाले में मैं एक ही बारी डबल क्रोशिया बनाऊंगी, इस वाले में एक बार बना रही हूँ। इसी तरह इससे आगे वाले में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, उससे आगे वाले में एक बार डबल क्रोशिया, सेम इसी में से बना रही हूँ। देखिए ये दो बार बना दिया, देखिए बीच में दो, बीच में एक, बीच में दो, बीच में एक, दो, एक में दो बार बनाना है, एक में एक बार बनाना है। तो ये पूरा सर्कल आपने इसी तरह से पूरा सर्कल कंप्लीट करना है। तो ये देखिए इतना हमने बना लिया। अब ये पूरा सर्कल हम कंप्लीट कर लेंगे। तो ये मैं लास्ट तक पहुंच गई हूँ। अब देखिए हमने जो लास्ट वाला है ना हमारा, इसको हमने फर्स्ट वाले के साथ अटैच करना होता है। ये देखिए जो पहले वाला हम तीन लेते हैं ना चेन एक्स्ट्रा, बस जो तीसरी वाली चेन होती है उसके साथ हमने ला ला के इसको अटैच कर लेना होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट रो हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे व्हाइट कलर का धागा ले रही हूँ नेक्स्ट रो में। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर पहले तीन चेन बना लेंगे।
तो अब हम सबसे पहले ऊपर तीन चेन बना लेंगे। देखिए इस तरह से पहले तीन चेन बना लेनी है। अब हमने फिर से पूरा जो सर्कल है उसी तरह से करना है कि एक में हमने दो बार बनाना है डबल क्रोशिया और एक में हमने एक बार बनाना है डबल क्रोशिया। तो ये पूरा सर्कल हमने ये वाली भी इसी तरह कंप्लीट करना है। ये देखिए मैं एक में एक बार बना रही हूँ और एक में मैं दो बार बनाती जाऊँगी। इसमें मैं दो बार बना रही हूँ, ये देखिए ये दो बार बनाया मैंने। इसके आगे वाला अब हम एक बार बनाऊंगी। तो सब में आपने डबल क्रोशिया बनाना है, क्रोशिया पे धागा लेकर बनाना है और एक में आपने दो बार डबल क्रोशिया बनाना है और एक में आपने एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। तो पूरा सर्कल हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करना है। तो अब देखिए आप इसको जितना भी ऊपर बढ़ाना चाहते हो, जितना भी इसको फैलाना चाहते हो, आप उतने ही सर्कल मतलब उतनी ही रोज़ आप ऊपर इसके बनाते जाओ। तो सारी रोज़ में आपने यही करना है कि एक में आपने दो बार बनाना है और एक में आपने एक बार बनाना है। इससे क्या होता है कि ये जो सर्कल है ये बहुत अच्छे से पूरा फैल के आता है। अगर आप एक एक ही सब में बनाओगे तो ये टाइट हो जाएगा, या फिर अगर दो दो सब में बनाओगे तो ये ढीला हो जाएगा। तो एक में एक बनाना है और एक में दो बार बनाओगे तो देखिए इस तरह से पूरा एकदम टाइट टाइट और बहुत अच्छे से बनेगा। ठीक है, अब जैसे मैं इसके ऊपर वाली रो बना रही हूँ, फिर से मैं तीन फंदे ले रही हूँ, मतलब तीन चेन बना ली मैंने। अब फिर से मैं सेम इसी में से पहले बनाऊंगी ताकि दो हमारे यही हो जाएं, फिर उसके आगे वाला मैं सिंगल बनाऊंगी, उसके आगे वाला दो, इसी तरह मैं ऊपर वाली रो भी पूरी कंप्लीट करूंगी। ये देखिए इसी तरह से ये वाली पूरी रो कंप्लीट करूंगी और फिर उसके बाद इसके नेक्स्ट में मैंने आपको बता दिया कि जितनी भी रोज़ आपने बनानी है आपने सब में यही अपनाना है। ठीक है, तो पूरी मतलब लास्ट वाला ला के फर्स्ट वाले के साथ अटैच कर लेना है और पूरी रो आपने इसी तरह बनानी, आपने जितना बड़ा इसको बनाना है। तो ये देखिए ये वाली रो भी मैंने कंप्लीट कर दी है। अब ये जो फर्स्ट वाला हम बनाते हैं ना तीन चेन वाला, बस उसके साथ ला के मैं इसको भी अटैच कर लूँगी। ये देखिए तो दो रो हमारी हो गई। अब इसके ऊपर आप जितनी भी रो बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं, बस आपने एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, एक में एक बार बनाना है और एक में दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। ठीक है, तो सारे आपने पूरे ऊपर इसी तरह से रोज़ बनाते जाना है। तो अब जो देखिए जो पीछे की ओर आपको ये एक्स्ट्रा धागे मिल रहे हैं इनको आप कट करके निकाल दीजिए। पहले इनको स्टिच कर लेना है, ऐसे कभी भी धागा कट नहीं करना है। जब आप इसको स्टिच कर लेंगे तो ये धागे जो एक्स्ट्रा बचे होंगे इनको आपने कट करके निकाल देना है यहाँ से। ठीक है, अब चलिए इसके ऊपर मैं एक रो और बना लेती हूँ इसी तरह से तीन चेन बना के, और फिर मैं एक रो और बना लूँगी इसी तरह सेम। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि डिज़ाइन इसके ऊपर जो हम बना रहे हैं वो कैसे बनाएंगे। तो बस इसमें भी सेम इसी तरह करना है, दो मैंने यहाँ बना लिए, इसके आगे वाले में एक बनाना है, फिर उसके आगे वाले में दो बनाने हैं। बस इसी तरह पूरा सर्कल हमने इसी तरह ये भी कंप्लीट कर लेना है। तो बस जब लास्ट में पहुंच जाओगे तो इसको बस लास्ट वाले को फर्स्ट वाले के साथ अटैच कर लेना है इस तरह से। तो बस ये हमारा कंप्लीट हो गया।
अब चलिए इसके ऊपर बनाते हैं Design. तो फ्रेंड्स अब मैं बनाने जा रही हूँ Design. तो Design देखिए, मैं इस सबसे पहले हम ले लेंगे यहाँ पे दूसरा धागा। तो मैं पिंक कलर का धागा अब यहाँ पे यूज़ करने जा रही हूँ। अब आपने करना क्या है, यहाँ पे तीन चेन ले लेनी है एक्स्ट्रा, जैसे आप नॉर्मली नीचे ले रहे हो, ठीक है। तीन चेन हमने यहाँ ले लेनी है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, क्रोशिए पे धागा लेके सेम इसी पॉइंट में से डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। देखिए क्रोशिए पे धागा लिया, सेम यहाँ से हमने पहले बनाया है ना, वहीं से हम फिर से डबल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए, ठीक है, ये हमारा बन गया। अब ये दो हो गए, ठीक है। अब इसके बीच से ही हमने पूरा Design बनाना है। एक एक्स्ट्रा नॉट ले लिया मैंने ऊपर। अब हम इसको थोड़ा सा खींच लेंगे, इस तरह से खींच लिया। अब क्रोशिए पे धागा लेंगे और ये जो हमारे हमारे दो है ना, पहले हम इस साइड का बनाएंगे और इसके बीच से धागा लेके आते जाएंगे। हर बारी में आपने क्रोशिए पे धागा लेना है और बीच से क्रोशिया डाल के आगे से धागा लेके आते जाना है, इसी तरह से। तो कितनी बार लेना है आपने इस साइड पे? सात बार, ठीक है। सात बार हम इस साइड पे बनाएंगे। इसी तरह आपने क्रोशिए पे धागा लेना है, ये जो दो हैं इसके सेंटर में से डाल के आगे से लेके धागा वापस आते जाना है, ठीक है। इस तरह से आपने ये पूरे सात बार लेना है। तो ये सात बार ले लिया मैंने। अब हम क्या करेंगे, दो दो में से निकालते जाएंगे। ये देखिए, जो हम क्रोशिए पे धागा लेके आगे वाला लाते थे ना, बस उतने में से हमें एक एक बार में निकालते जाना है धागा। जो हम धागा लेके आ रहे हैं और दो और, तीन तीन में से हमको निकालते जाना है। ये देखिए इस तरह से तीन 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 में से आपने लास्ट तक निकाल लेना है। ये देखिए लास्ट में पहुंच गए हम। ये हमने तीन तीन में से निकालना है, सारों में से एक ही बारी में या फिर एक एक में से नहीं निकालना है, तीन तीन में से एक बार निकालते जाना है। अब ऊपर लास्ट में हमने एक एक्स्ट्रा नॉट लिया है ताकि एक नोकीला सा रहे साइड से, ऐसे मतलब आगे एक पतली सी चोंच टाइप की बन जाए, ठीक है। अब हमने दूसरी साइड बना दिया, अब हमने इस साइड पे बनाना है, ठीक है। फिर से सेम उसी तरह हमने क्रोशिए पे धागा ले लिया है और अब हम इस साइड पे बनाएंगे आठ बार, ठीक है। उस साइड पे हमने सात बार बनाया है। अब टर्न करके दूसरी साइड पे अब हम बना रहे हैं, वो बना रहे हैं आठ बार, ठीक है। अब एक एक्स्ट्रा हम क्यों बनाते हैं वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि वो हम एक एक्स्ट्रा क्यों बनाते हैं। तो इसी तरह से मैं इस इस साइड पे आठ बार ले लूँगी और आठ बार लेने के बाद हम तीन तीन में से दोबारा निकाल के लास्ट तक लेकर आएंगे। ये आठ बार हो गया। अब हम तीन तीन में से निकालते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से। अब आगे वाले में से निकाल लूँगी, फिर आगे वाले तीन में से निकाल लूँगी। तो लास्ट तक हमने इसी तरह तीन तीन में से निकालते आना है।
और ये हो गया लास्ट हमारा। और लास्ट में हम इस तरह से बना देंगे और इसको अब हम टर्न करेंगे दूसरी साइड पे। तो इस तरह से ये इस साइड पे हमको इसको घुमा देना है, सीधी वाली साइड पे हमने इसको घुमाना है, ठीक है। अब ये यहाँ तक पहुँच रहा होगा, वहाँ पे लाके इसको अटैच कर देना आपने। देखिए इसकी लेंथ यहाँ तक आ रही है तो मैं इसको यहाँ पे लाके अटैच कर लूँगी। तो ये दोनों से एक बना देंगे हम। ये देखिए नीचे वाली साइड आपको कम लगेगी, ऊपर वाली साइड थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, तभी ये इस तरफ पे टर्न होगा। अगर आप दोनों साइडों पे साथ साथ ही बना दोगे तो ये टर्न नहीं हो पाएगा अच्छे से। तो अब हम नेक्स्ट वाला भी इसी तरह बना लेंगे। तीन की चेन बना ली और आगे हम उसके डबल क्रोशिया, लेकिन सेम में से ही बनाएंगे। वहीं से हमने तीन की चेन बनाई, वहीं से डबल क्रोशिया बनाया है। एक एक्स्ट्रा चेन ले लिया और अब हम क्रोशिए पे धागा लेते जाएंगे और इस साइड पे सात बार बनाएंगे और उसके बाद दूसरी साइड पे बनाएंगे। हमेशा सेंटर में से आपने लेते जाना है। ये देखिए इस साइड पे सात बार बनाएंगे और फिर उनमें से तीन तीन में से निकाल के लास्ट तक लाएंगे और दूसरी साइड पे आठ बार बनाएंगे। तो ये देखिए दो मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिए हैं। बस इसी तरह से आपने पूरा राउंड कंप्लीट करना है। जैसे मैंने ये बनाया इसी तरह से सेम पूरा राउंड कंप्लीट करना है आपने।
तो बस एक साइड पे आपने आठ बनाने हैं, एक साइड पे सात बनाने हैं। जो बाहर वाली साइड है वहाँ आठ बनेंगे और जो अंदर वाली साइड है वहाँ सात बनेंगे, ठीक है। तो अगर आपको कहीं कंफ्यूजन आता है तो आप वीडियो को रोक के फिर आप अच्छे से वीडियो देख के फिर दोबारा बनाइए। आप इसको किसी भी चीज़ पे बना सकते हैं। वैसे वैसे बच्चों के जो स्वेटर्स वगैरह बनते हैं ना, उस पर भी अगर आप बीच बीच में ये Design डालोगे तो वो काफ़ी अच्छा लगेगा। बड़ा सा रुमाल बना सकते हो, टी के जो नीचे रखने के लिए आते हैं छोटे छोटे से रुमाल, वो बना सकते हो। तो ये देखिए मैंने इतने सारे बना लिए हैं। तो बस इसको लास्ट तक हम लेकर आएंगे इस तरह से, और लास्ट में लाके हमने लास्ट वाले के साथ जो अटैच कर लेना है इसको।
तो बस हमने यहाँ ला के इसको यहाँ से कट कर लेना है धागे को, ठीक है। तो ये देखिए
तो ये धागे हमारे निकलेंगे, इनको हम बाद में कट कर लेंगे।
किस तरह से हमारे ये फ्लावर आया है।
और देखिए इस तरह से ये पूरा हमारा बन के तैयार होता है।
तो ये साइड पे आप बड़ा सा एक रुमाल बनाओगे ना, तो रुमाल के साइड पे अगर इस तरह से ये बनाओगे, बहुत ही सिंपल है, बहुत ईजिली आप इनको बना भी लोगे और लगते भी बहुत सुंदर हैं।
अगर आप टेबल पे जो गेस्ट वगैरह को टी देने के लिए देते हैं हम, वो आप अगर कप के नीचे रखने के लिए ये बनाओगे ना, तो टेबल के ऊपर जो डाइनिंग टेबल के ऊपर रखे जाते हैं वो बहुत सुंदर लगते हैं। या फिर आप और भी किसी, जैसे कोई आप कुछ जो पेन का जो पॉट है वो रख रहे हो, या फिर कुछ भी कोई भी डेकोरेटिव चीज़ आप रख रहे हो, उसके नीचे अगर आप इसको रखोगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा ये। तो आप बाकी आपके ऊपर है कि आप किस आइडिया से कैसे बना सकते हो, लेकिन ऐसे Design सब पे बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब ये जो नीचे का धागा है इसको हम कट करके निकाल देंगे, और जो ऊपर की तरफ हमारा ये धागा बचा है ना, इसको हम इस तरह से अंदर अंदर स्टिच कर लेंगे। इस तरह से अंदर अंदर की ओर इसको पूरा निकाल लेंगे और फिर जो एक्स्ट्रा बचेगा उसको हम कट करके निकाल देंगे, ठीक है। कभी भी धागे को सीधा ना काटें, या पहले आप उसको बीच बीच में कहीं कहीं घुमा लें थोड़ा सा, फिर उसके बाद काटें। तो इस तरह से हम इसको अंदर डाल देंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर Design अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो फिर मिलते हैं नए और Designs में, नए और क्रोशिया के ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल Designs में। तब तक के लिए friends, bye bye, take care.